नमस्कार, spn9news में आपका स्वागत है। बिहार में जहां आरजेडी पार्टी की तरफ से भी सीट बंटवारे को लेकर फैसला होता हुआ नजर आ रहा है, जहां लालू प्रसाद यादव के जरिए टिकट बांटे जा रहे हैं, प्रत्याशियों का ऐलान किया जा रहा है, जिसमें यह देखा जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव की दो बेटियां अब चुनाव लड़ती हुई नजर आएंगी, एक तो मीसा भारती और एक रोहिणी आचार्य। वहीं दूसरी तरफ देखा जा रहा है कि tejpratap yadav जो अपनी बीमारी के कारण अस्पताल में भर्ती हुए थे, जो अचानक से सांस लेने में तकलीफ होने के कारण पटना के एक अस्पताल में भर्ती हुए थे, वो अब पूरी तरह से स्वस्थ नजर आ रहे हैं। tejpratap yadav स्वस्थ होने के बाद भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू पार्टी पर हमलावर साबित होते हुए भी नजर आए। tejpratap yadav की बात करें तो जब tejpratap yadav बीमार थे, अस्पताल में भर्ती थे, तो तमाम तरीके से tejashwi yadav से मुलाकात करने के लिए या ट्वीट के माध्यम से tejashwi yadav के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी न सिर्फ आरजेडी के कार्यकर्ता, आरजेडी के नेता, बल्कि जेडीयू पार्टी के भी तमाम नेता करते हुए भी नजर आए थे। इस बीच में ये भी देखा गया था कि जो उनकी पत्नी थी ऐश्वर्या राय, वो भी कहीं ना कहीं परेशान tejpratap yadav को लेकर नजर आई थी। इस बीच ये भी देखा गया था कि खबरों के माध्यम से ये सामने आया था कि वो राबड़ी आवास भी पहुंची थी tejpratap yadav से मुलाकात करने के लिए। tejpratap yadav से मुलाकात करने के लिए पहुंची ऐश्वर्या राय यहाँ पर वापस वो अपने घर पर लौट आई थी, लेकिन सूत्रों के माध्यम से फिर यही कहा जा रहा है कि वो एक बार फिर से tejpratap yadav से मुलाकात करने राबड़ी आवास पहुंच सकती हैं। आपको बता दें कि पूरे परिवार के साथ मुलाकात कर सकती हैं यहाँ पर ऐश्वर्या राय। tejpratap yadav की तबीयत को लेकर चिंतित थी और पहले भी मुलाकात करती हुई देखी गई थी। आपको ये बता दें कि यहाँ पर ऐश्वर्या राय बेशक यहाँ पर tejpratap yadav से तलाक ले चुकी हैं, लेकिन परिवार से संबंध उनके अभी भी अच्छे हैं, जिसकी वजह से वो यहाँ पर मुलाकात करने के लिए आ जाती हैं।